यूपी में पूरी तरह से संग्राम जो है वो सज चुका है। भाजपा ने, बहुजन समाज पार्टी ने भी टिकटों की आज घोषणा की है और इस वक्त बीकानेर से सांसद अर्जुन मेघवाल हमारे साथ हैं। यूपी के चुनाव में एक महत्वपूर्ण भूमिका है संगठन के सह प्रभारी के नाते। अर्जुन जी, अब रण जो है वो सज चुका है, तारीखें घोषित हो गई है, आज पहली लिस्ट जो है वो जारी हुई है। योगी आदित्यनाथ गोरखपुर से चुनाव लड़ेंगे।
भारतीय जनता पार्टी ने भी आज लिस्ट जारी की है BJP हेडक्वार्टर से, और आप देख रहे होंगे कि हमारा जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो उससे ही आपको झलक मिलती है कि हम जो चुनाव है वो डेवलपमेंट और गुड गवर्नेंस के मुद्दे पे ही लड़ना चाहते हैं। और उस आधार पर ही देखिए, योगी जी चुनाव कहाँ से लड़ रहे हैं विषय अलग है, लेकिन योगी जी ने मोदी जी की नीतियों को जो धरातल पर उतारा है वो हमारा मुख्य मुद्दा है कि किस तरह से पीएम आवास उन्होंने इतने ज़्यादा सभी राज्यों से तुलना से, मैं एक मोहल्ले में गया था फिरोजाबाद में, एक ही मोहल्ले में सौ पीएम आवास बन रहे थे जी, शहर में वो भी, और एक की कॉस्ट है ढाई लाख। तो जब इतना डेवलपमेंट का काम दिख रहा है तो जनता भी देख रही है भाई डेवलपमेंट तो तेजी से ये डबल इंजन की सरकार ही कर सकती है।
डबल इंजन की सरकार की बात करें, मोदी को हमने नज़दीक से देखा है, एंटी इनकम टैक्स खत्म करने का उनका एक अपना फॉर्मूला है कि टिकटें जो है वो नए चेहरों को दे दो। अब जो पहली लिस्ट जारी हुई है उसमें भी इक्कीस नए चेहरे हैं, एंटी इनकम टैक्स खत्म करने का।
नहीं, ये तो कोई विषय देखिए सामान्य प्रक्रिया का हिस्सा है। हम डेवलपमेंट और गुड गवर्नेंस के आधार पर चुनाव लड़ेंगे। मोदी जी का नेतृत्व में जो भारतीय जनता पार्टी परफॉर्मेंस पॉलिटिक्स में विश्वास करती है, जो परफॉर्म करेगा वो मैदान में रहेगा।
अर्जुन जी, पंजाब में जब कुछ लोग जो है भाजपा में आते हैं तब ये कहा जाता है कि भाजपा का परिवार बढ़ रहा है, लेकिन जब यूपी में जब लोग तीन दिन में, चार दिन में चौदह लोग चले जाते हैं।
हरिओम सिंह यादव और बाकी लोग भी आए हैं ना, और आप भी अभी आगे आगे देखना क्या हो रहा है।
एक बयान जो है उस पर ज़रूर टिप्पणी चाहूँगा, क्योंकि यूपी के चुनाव को आपने नज़दीक से देख रहे हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य जब ये कहते हैं कि पिछड़े सरकार बनाते हैं और अगड़े हक ले जाते हैं।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने सबसे ज़्यादा जो वीकर सेक्शन है इस समाज में, कोई भी पिछड़ा हो, गरीब, उसके लिए ही योजना बनाई है। उसमें सबसे ज़्यादा पिछड़े ही आते हैं जी। सबसे ज़्यादा ये मंत्रिमंडल है मोदी जी के नेतृत्व में जिसमें पिछड़ों को सबसे ज़्यादा प्रतिनिधित्व मिला हुआ है। उनको स्वामी प्रसाद मौर्य से आप पूछिए, मनमोहन सिंह जी के समय कितने पिछड़े मंत्री परिषद में थे जी, कितने दलित मंत्री परिषद में थे, पूछिए उनसे। तो ये एक आरोप लगाना अलग बात है, हकीकत उनको भी पता है कि वीकर सेक्शन ही कोर ग्रुप में रहता है, कोर सब्जेक्ट में रहता है मोदी जी की नीतियां। जिसके घर कनेक्शन नहीं है बिजली का, कौन है? पिछड़ा ही तो होगा।
मतलब मोदी की कैबिनेट में 27 जो है दलित जो मंत्री हैं, ओबीसी के जो पिछड़े पिछड़े के जो बात कर रहे हैं, सब पिछड़े जाति के जो मंत्री हैं, मतलब उसका चेहरा भी कहीं ना कहीं यूपी चुनाव में दिखाया जाएगा।
नहीं, सत्ताईस पिछड़े हैं। नहीं नहीं, वो कह रहे हैं ना उपेक्षा की, उपेक्षा कहाँ की भाई? सम्मान दिया हमने तो पिछड़ी जातियों को। सत्ताईस मोदी जी के मंत्रिमंडल में मंत्री नहीं है क्या?
बिल्कुल ओबीसी से हैं।
तो वो बेबुनियाद बेबुनियाद आरोप लगा रहे हैं।
एक सवाल और बनता है, 80-20 को लेकर BJP को आक्रामक हो रही है।
हम डेवलपमेंट और गुड गवर्नेंस, उन दो आधार पर चुनाव लड़ेंगे।
तो ये थे अर्जुन मेघवाल जो ये कह रहे हैं कि डेवलपमेंट और गुड गवर्नेंस के आधार पर चुनाव लड़ेंगे। निश्चित रूप से आने वाला रण जो है यूपी में किस तरह का होगा ये देखने वाली बात है, लेकिन BJP पूरी तरह से आक्रामक है और किसी भी डैमेज कंट्रोल को करने के लिए काम कर रही है। बीकानेर से ETV Bharat के लिए अरविंद व्यास।